हेलो स्ट्रेंट्स तो बेटा अपन अक्ससाइज 1.1 कर रहे थे 1.1 करेंगे उसका पहला ग्रूशन तो मैंना को दो एक्जामपल अभी समझाये हैं उन दो एक्जामपल को अच्छे समझ लीजे पहले नहीं समझ में आ रहे हैं तो वीडियो को वापिस करें देखें ठेक हैं और फिर एकसा 1.1 का first question का first part तो तो बीट हो में दो भूरक मेर्फ करने की कोशिस करें पहले हैं वह इसके बाद ही ऑप टेंप करेंगेज और अप गिलत करेंगे के इसाय काकत नहीं तो इची बात है, सहीवा तो बहुत अच्छी बात है, ठेक है, तो देखो क्यूशन क्या है, यदि F, यदि F, R2R, रियल नमबर, टू रियल नमबर परिवासित है, तथा G, तो G फलन है, ये भी किसमे है, R2R, परिवासित है, देखो, F का परिशर, G के परांद के बराबर है कि नहीं है, इसका उपसमुच्चे बराबर, ठेक है, परिवासित हो, तो F of G X, हमें केके निकालना है, एक तो F of G X निकालना आपको, और एक G O F X निकालना है, एक तो F of G निकालना है, और G O F X निकालना है, 3 and gx function जो given है वो कितना बेटा x square plus 5 x square plus 5 ठीक है तो अब हमें f of gx निकालने और go fx निकालने तो देखो कैसे निकालेंगे मैं पहले f of gx निकाल लेता हूँ आपके लिए f of gx तो अगर f of gx निकालने आपको तो क्या करना है g फलन को उठा किसमें रखना है f में रखना है g फलन को उठा किसमें रखना है f में रखना है f of gx इसको लिखेंगे ऐसे g को किसमें रख दिया f के अंदर अब इस f फलन में जहां जहां x आया वहां क्या रखना है जी फलन, इस f में जहां जहां x आया, वहाँ पर इस जी फलन को पूट कर दीजे, तो 2 इंटू, x square प्लस 5 प्लस 3 इस x की जगह पर क्या आगया? जी फलन, ठीक है? ब्रेकेट खोलेंगे, तो 2 x square प्लस 10, प्लस 3 फाइनली आंसर क्या आगा? 2 x square प्लस 13, ये तो आपका f of gx फोग ठीक है? f of gx, ये हो गया अब ऐसे ही आपको gofx निकालना है अब की बार f फलन को ठाके किसमें रखना है? g फलन में रखना है, ठीक है? f फलन को किसमें? g में लिखें कैसे? g o f of x तो बेटा, इस g फलन के अंदर अब इस g फलन के अंदर जहाँ जाँ x आया वहाँ पर क्या रखना है? f फलन, f फूट करना इसमें तो 2 x प्लस 3 इसका holy square इस x के जगे पर क्या आगया? 2 x प्लस 3, f फलन उसका holy square प्लस 5 holy square खुलेंगे तो 4 x square 3 to 6, 12 x 2 a b plus b square 9, plus 5 finally answer 4 x square, plus 12 x plus आपका 14 plus आपका 14 यह आपका क्या है? g o f x ठीक है? यह आपके आपके आंसर हो जाएंगे बेटा बात समन में आई f of g x में, g को किसमें रखना है? f में g o f x में, f को किसमें रखना है? g के नदा ठीक है? second part करिये हैं पहले आप वीडियो को यह proper note कर लें फिर वीडियो को रोक के इसको पोज करके फिर आप क्युस्टिशन second part जो है, वो करें पहले आप खुद करें, फिर solution देख लो ठीक है? देखो इसको आपने कर लिया होँ वीडियो रोका नहीं लोका वीडियो रोक के आप क्युस्टिशन जरूर करें पहले आप खुद से बैठे बैठे देखे नहीं सिरफ पहले आप खुद करें तो यह आप चीज़े सीख पाएंगे जब तक आप नहीं करेंगे तो आप वो questions नहीं आएंगे देखो, second part में क्या वो लागे आपको fx बराबर जो function fx given up की बार वो given है x square plus 8 ठीक? और तो gx फलन है यह given है 3x q plus 1 3x q plus ठीक है और वही निकालना में f of gx निकालना एक तो f of gx किसे निकालना लेंगे बेटा g फलन किसमें रखेंगे? f में f फलन किसका रखा है? g में है sorry g फलन किसमें रखा हमने? f यंदर रखा है तो यह मेरा g फलन है इसको ठाओ कहां रखना है? f में f में कहां पर? जहां जहां x आया वहां पर उस x की जगह पर तो इस x की जगह पर क्या जगा? g फलन तो 3 x cube प्लस 1 इसका holy square प्लस 8 holy square खोल दीजिए तो 9 x की पावर 6 प्लस 2 a b तो 6 x cube प्लस b cube square जग बन प्लस 8 तो फाइनल अंसर आ जगा 9 x square sorry 9 x की पावर 6 6 x cube प्लस 9 यह आपका f of g x हो गया ऐसे क्या निकालना आपको? g o f x g o f x देखिए अब के बार g फलन में क्या रखना है आपको? f फलन रखना है इस f फलन कहां रखना है? g के अंदर g में कहां पर? जहां x हाँ उस x की जगह पर g के अंदर क्या रखना है? में f x फलन रखना है तो यहां रख दीजे 3 into इस x की जगह पर x square plus 8 x square plus 8 का whole cube plus 1 ठेक है? whole cube खोल दीजे a plus b का whole cube a cube 3 a square b 3 a b square plus b cube तो 3 a square यह a cube a cube पर लख x c power 6 3 a square यह x c power 4 into b b का मतलब 8 फिर 3 a a x cube यह पका sorry square है x square है into b square 8 का square 64 और 8 का cube 5, 1, 2 plus 1 solve करेंगे इसको तो 3 a x c power 6 24 24 3 जा 72 x की power 4 64 into 9 तो 9 4 जा 36 36 36 36 और 9 6 जा 54 57 x square plus 5, 1, 2 plus 1 final answer जागा 3 x की power 6 720 x की power 4 576 x square 5, 1, 3 यह आपका अंसर यह क्या 0 f x कई बार answer आपर यहीं छोड़ देता है तो यहाँ पर भी answer है bracket खोल दीए तो calculation आपकी शिरफ यह क्या है calculation है calculation आपने करते इच्छी बात है ठीक है बात समझ में आई क्या clear समझ में आई तो note करिए फिर वीडियो को रोकिए जो थर्ड पार्ट इसका खुद करें यह second पार्ट था भी आपका ठेक है फिर करिए थर्ड पार्ट पहले वीडियो को रोक के और खुद को करना है चलो देखो थर्ड पार्ट देखो वीडियो को रोक के किया नभी आपने आप लोग किया करो किशन को पहले खुद करेंगे तो ही आप सीख पाएंगे तो हम क्या कर रहे है देखो थर्ड पार्ट में fx क्या दे रखा में fx बराबर x और gx बराबर modless x ठीक है आर से आर में function defense है fx बराबर x दे रखा है gx बराबर modless x तो हमें क्या निकालना बच्चे f of gx तो g फ्लन को ठाके किस में रखना है f में इस f के अंदर क्या रखना है हमें gx फ्लन इस f के अंदर ये g फ्लन तो g तो क्या modless x इसको रखा है आप अप अच्चे बताब modless x या जागा इस x के जगर पे क्या आगया modless x ठीक है या पान सर्वस ऐसे g o f x अब की बार बेटा g फलन के अंदर क्या रखना है आपको f x अंदर g के अंदर f x तो इस g फलन में f x ये वाला x तो ये x या ने तो इसकी modless x या जागा ये आपका g o f x है दोनों सेम आगे है हाँ है ना दोनों कैसे आए हैं सेम आए तो g o f x equal to modless x ठीक है आशान था ये तो बिलकुल ही को ठीकलोशन नहीं दिसके अंदर तो ऐसे इसका फोर्थ पार्ट तो फिर से मैं ये रफ करता हूँ तब तक आप वीडियो पहुच करें और क्योशन करें खुद से मैं बार बार आप ये की बात कह रहा हूँ ये पहले क्योशन आप खुद अटेंब करें ठीक है इसका फोर्थ पार्ट देखो आपको f x क्या given है वेटा x square plus 2x plus 3 और gx क्या given है 3x minus 4 तो f और gx क्या होगा f के अंदर क्या रखना आपको gx फल्म रखना है तो इस f में जहां जहां x है वहाँ पर gx फल्म तो कहाँ पर आई यहाँ पर 3x minus 4 का holy square plus 2 into 3x minus 4 plus 3 या तो यह answer आपका इसका holy square खोल दे यह holy square खोलो बिर्केट खोलो फिर answer जहाँ holy square क्या जहाँ यह answer है ठीक है तो आप खुद करना g o f x अब के बार g फल्म में क्या रखना है f लग तो 3 into x square 2x plus 3 minus 4 तो 3x square plus 6x plus 9 minus 4 3x square plus 6 plus 5 यह आपका हमसे ठीक है समझ में आया जिसन नमबर 1 चारो पार्ट ठीक है तो देखे बगला